Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे लाल कृष्ण आडवाणी को भारत रत्न देने की घोषणा हुई है उसके बारे में। भारतीय जनता पार्टी के वयोवृद्ध नेता लालकृष्ण आडवाणी को छियानवे वर्ष की उम्र में देश के सबसे बड़े नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसकी जानकारी दी है। वे पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी और भाजपा के संस्थापक सदस्य नाना जी देशमुख के बाद ये सम्मान पाने वाले भाजपा के तीसरे नेता होंगे। प्रधानमंत्री मोदी ने इस पर लिखा है कि मुझे यह बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि लाल कृष्ण आडवाणी जी को भारत रत्न से सम्मानित किया जाएगा। प्रधानमंत्री ने यह भी लिखा कि देश के विकास के लिए उनका योगदान कोई भूल नहीं सकता। उन्होंने जमीनी स्तर से काम शुरू किया था और वे देश के उप प्रधानमंत्री पद तक पहुंचे थे। आडवाणी 50वें ऐसे व्यक्ति हैं जिसे भारत रत्न दिया जाएगा। आडवाणी से पहले 23 जनवरी को ही बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न देने का ऐलान किया जा चुका है। केंद्र सरकार एक साल में 3 लोगों को ये सम्मान दे सकती है। अब हम बात करेंगे कि प्रधानमंत्री ने इस पर क्या कहा। प्रधानमंत्री ने कहा कि देश के विकास के लिए उनका योगदान कोई भूल नहीं सकता। वे हमारे समय के सबसे सम्मानित स्टेट्समैन हैं। देश के विकास के लिए उनका योगदान कोई भी नहीं भूल सकता। उन्होंने जमीनी स्तर से काम शुरू किया था और वे देश के उप प्रधानमंत्री पद तक पहुंचे थे। वे देश के गृह मंत्री और सूचना प्रसारण मंत्री भी रहे थे। उनकी संसदीय कार्यशैली हमेशा अनुकरणीय रहेगी। सार्वजनिक जीवन में आडवाणी जी दशकों तक पारदर्शिता और अखंडता के प्रति अटूट प्रतिबद्ध रहे। उन्होंने राजनीतिक नैतिकता में एक अनुकरणीय मानक स्थापित किया है। उन्होंने राष्ट्रीय एकता और सांस्कृतिक पुनरुत्थान को आगे बढ़ाने की दिशा में अभूतपूर्व प्रयास किए हैं। उन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया जाना मेरे लिए बहुत भावुक क्षण है। मैं इसे हमेशा अपना सौभाग्य मानूंगा कि मुझे उनके साथ बातचीत करने और उनसे सीखने के अनगिनत मौके मिले हैं। अब हम बात करेंगे कि इस पर आडवाणी जी की क्या प्रतिक्रिया रही। भारत रत्न दिए जाने की घोषणा के बाद आडवाणी जी ने कहा कि ये मेरे लिए केवल एक व्यक्ति का नहीं बल्कि ये उन सिद्धांतों का सम्मान है जो मैंने जिए। जब से मैंने राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ की सदस्यता ली तब से मैंने प्रतिबद्ध रहकर देश सेवा की, फिर चाहे मुझे कोई भी जिम्मेदारी दी गई हो। भारत रत्न दिए जाने को लेकर मैं राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का धन्यवाद व्यक्त करता हूँ।
इससे पहले 2015 में आडवाणी को पद्म विभूषण सम्मान मिल चुका है। 2015 में आडवाणी जी को देश के दूसरे सबसे बड़े नागरिक सम्मान पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। इसी साल यानी कि 2015 में ही पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी को भारत रत्न दिया गया था। तब के राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी खुद उनके घर गए थे और उन्हें ये सम्मान दिया था। वाजपेयी तब 90 साल के थे और अस्वस्थ थे। मुखर्जी ने प्रोटोकॉल से हटकर पूर्व प्रधानमंत्री के निवास पर जाकर उन्हें भारत रत्न दिया था। वाजपेयी के अलावा इसी साल महामना मदन मोहन मालवीय जी को मरणोपरांत ये सम्मान दिया गया था। 2019 में प्रणब मुखर्जी को भी भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। अब हम बात करेंगे आडवाणी जी की जीवनी के बारे में। आडवाणी का जन्म 8 नवंबर 1927 को कराची में हुआ था। 2002 से 2004 के बीच अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में वे सातवें उप प्रधानमंत्री रहे। इससे पहले 1998 से 2004 के बीच एनडीए सरकार में गृह मंत्री रहे। वे भाजपा के फाउंडर मेंबर में शामिल थे। के लिए लालकृष्ण आडवाणी ने तिरसठ साल की उम्र में गुजरात के सोमनाथ से अयोध्या तक रथ यात्रा निकाली थी। 25 सितंबर 1990 से शुरू हुई इस यात्रा की कमान मौजूदा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ भाजपा के दिवंगत नेता प्रमोद महाजन ने संभाली थी। ये आडवाणी की रथ यात्रा का ही कमाल था कि उन्नीस सौ चौरासी में दो सीट जीतने वाली भाजपा को उन्नीस सौ इक्यानवे में 120 सीटें मिली। इतना ही नहीं, आडवाणी ने पूरे देश में एक हिंदूवादी नेता के तौर पर पहचान बनाई। इसके अलावा मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, गुजरात, बिहार जैसे राज्यों में भाजपा को नई पहचान मिली। इस यात्रा के बाद आडवाणी पूरे देश में हिंदूवादी नेता के तौर पर स्थापित हुए, लेकिन वह अपनी ये यात्रा पूरी नहीं कर पाए। उन्हें बिहार के समस्तीपुर में 23 अक्टूबर 1990 को अरेस्ट कर लिया गया था। इसके साथ ही आज का हमारा ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे YouTube channel को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.